आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके कोई फ्रेंड्स या फिर आपके रिलेटिव अगर रहते हैं किसी भी जी सी कंट्री में तो वो कोई आसकते हैं जी सी का मतल resolve यह है कि अगर वीडियो में यह सब कुछ बताया जाएगा सबसे पहले हम यह बता दे कि वह एवीजा या police वीजा को अपलाई कर सकते हैं और यहां पर आ सकते हैं और वुस ईवीजा को अपलाई करने के लिए या टूरिस वीजा को अपलाई करने के लिए डॉक्यमेंट आपको चाहिए एक चाहिए पासपोर्ट और उसके पास चाहिए आपकी रिजिदंसी पर्मिट वो यूए की भी बताना चाहिए या फिर किसी दोस्त के घर में रुकने वाले हैं क्या रिलेटिक के घर में रुकने वाले हैं उसका भी डिटेल आपको बताना पड़ेगा उसके बाद कोई की गवर्मेंट ने कुछ प्रोफेशन को अप्रूफ कर रखा है एवीजा के लिए उस पे से पहला प पफलिक एक्जेकुशन है यूनि वर्सल यूनि वर्सनिट के कोई टीचर है जॉन्लिस्ट है यह फिर प्रेस या मीडिया के सटाफ है पाईलेट है सिस्टेम एनलिसा से है यह फिर फार्मे 115 है कम्प्रूज MR है मेस बुजनος मैं है डिपलो मेंट्स है ओनर है यह फिर अगर आप इनमें से कोई भी है तो definitely वो लोग apply कर सकते है कोईट का e-visa और आ सकते है because छुटियों का time है तो वो लोग आके अराम से कोईट गोम सकते है और आपके अगर रिच्तेदार है तो आपके संग रह सकते है वीजा apply कहा करना है definitely जो वीजा apply करना है वो ministry of interior affair ने अपने एक portal बना रखा है e-visa को apply करने के लिए उस portal का इस नाम है इस तरीके से e-visa.moi.gov.kw इस पे आप जा सकते हैं यहाँ पे लिखा भी होगा तो आप उस पे जा सकते हैं और उस पे apply कर सकते हैं और अपने सारे documents को upload कर सकते हैं और visa के लिए भेज सकते हैं और अगर ministry of interior affair ने approve कर दिया तो definitely आपको visa मिल जाएगा एक बारी visa मिल जाए तो आप अराम से यहाँ पर आ सकते हैं उसके इलावा यह भी है कि जो लोग यहाँ पर आना चाते हैं और वो CCC resistance में रहते हैं और उनका जो profession जो मैंने बताया वही है तो वो authorized travel agents को भी बोल सकते है अपनी countries में वो लोग भी उनका visa apply कर सकते हैं तो यह बड़ी अच्छी बात है कि आप apply करके यहाँ पर आ सकते हैं because काफी लोगों का message आ रहा था जो दुबई में है और वो कोईट आना चाते हैं उनके relative कोईट में रहते हैं और वो थोड़ा time spend करना चाते हैं कुछ families है जो दुबई में रहते हैं तो उन्होंने मुझे बोला था कि आप कुछ ऐसी वीडियो बने के आए जिसमें बताए कि अगर कोई लोग दुबई में रहते हैं और कोईट आना चाहते हैं तो कोईट का visa कैसे apply करना है किस तरीके से करना है वो स्थीज की information दे because इस type की information ज्यादा क यूट्यूब चैनल पर नहीं है तो मैंने इस तीज पर काफी सर्च किया और सच करने के बाद मेरे को काफी अच्छी information मिली तो मुझे लगा कि आप लोग के संग शेयर करना थी बहुत ही important information है और में भी सर्दियों में जो मेरे relatives है जो दुबई में रहते हैं hope करते हैं कि व वो लोग वीडियो पर आये और अपना experience शेयर करें और उन लोगों ने कैसे apply किया किस तरीके से आये क्या और वो फ्लाइट से आये क्या वो रोड आये किस तरीके से आये सारा कुछ information मैं दूंगा जब वो मेरे relatives यहां पर आएंगे और stay करेंगे और कुछ videos बनाएंगे आप topics related कोई भी आपका question है definitely आप हमें भेज सकते हैं हम लोग उस पर research करके आप लोग को बता देंगे तो अब ये वीडियो ही पर खतम करते हैं मिलते हैं आपको कई और वीडियो पर बाई